कैबिनेट मंत्री चौधरी लक्षमी नायरायन ने शनिवार किशाम प्रहलाद नगरी फालेन से सुपाना मार्ग का लोकारपन किया वहीं चोटे मोटे गाउं में भी सूबे के मुखिया योगी आधितनात एवं उनकी टीम के मंत्री अपने शेत्र में कोई कमी नहीं छोड़ना चाहते इसी को लेकर छाता विधान सभा के विधायक एवं प्रदेश के कैबिनेट मंत्री चौधरी लक्षमी नायरायन भी अपने शेत्र में विकास कार्य दिन पर दिन करा रहे हैं शनिवार की शाम कैबिनेट मंत्री ने फालेन पहुँचकर सुपाना तक की रोट का शिलान नयास किया करक्रम इस्थल पर पहुँचते ही सुपाना नगरिया पैगाम राजागडी बढ़जावली के लोगों ने कैबिनेट मंत्री का दोपट्टा स्वाफा पहना कर भव्वे स्वागत किया वहीं कैबिनेट मंत्री एवं उनके प्रतिनेदी नर्देव चौधरी ने वीधी विधान से पूजा अर्चना करा कर नारियल तोड कर मार्ग का शुभारम किया लोकारबन के पश्चात कैबिनेट मंत्री ने एक सभा को भी संबोधित किया जिसमें बोलते हुए कैबिनेट मंत्री ने कहा कि पहली बार यहे देखने को मिल रहा है कि भाजपा सरकार ही आप सब की सरकार है जिसमें सभी को प्रात्मिक्ता दी जा रही है सरकार द्वारा छाता विधानसबा शेत्र में एक लाग गाय का आशियाना बनवाय गया है वहीं आवारा घूमती गायों को नगरपाली का शेत्र पंचायत में अस्थाई गोशाला बनवा कर उनके रहने की व्यवस्था बनवाय गयी है किसान के लिए प्रदेश सरकार ने खात की अच्छी खरीद की है जिसमें किसान को खासा लाब मिला है खात की हो रही छुटपुट दिक्कत को लेकर सभी किसानों को खात दिया जा रहा है जल्दी अन्य किसानों की समस्या का भी समधान किया जाएगा पंदे मिन्ट में आगे पंदे 20 मिनट में आगी है, इसलिए पालिन ग्राम के हमने पूरे च्छितर में सरवागी रिकास किया, इसमें फालिन ग्राम में जो होगी हुमारा फुड़ा बहुत तक्षा देशा रहराका शराब रास्ति इसके धार के दिया पचास लाज़ के झाल, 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 झाल